हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to my channel home and kitchen with Sarika. मैं सारिका आज फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग सा वीडियो। मैं अपने वीडियोस में हमेशा नए और प्रैक्टिकल आइडियाज़ शेयर करती हूँ और thank you so much, आप इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, मुझे कमेंट भी करते हो। जिन लोगों ने ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनको मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ और जो नए हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करूँगी, या फिर आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मेरे नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप मेरी एक भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मोस्टली हम सब लोग इस टाइप के मसाला के बॉक्स लेकर आते हैं और ये मसाला के बॉक्स जो होते हैं ना वो पूरी तरीके से बंद नहीं हो पाते, थोड़े बहुत तो खुले रह जाते हैं, जबकि मसालों को हमेशा सील पैक करके रखना ज़रूरी होता है वरना वो ख़राब हो जाते हैं। इसीलिए मैं इन बॉक्सेस के अंदर जो मसाले के पैकेट्स हैं उनको हमेशा प्लास्टिक के सील क्लिप लगा कर रखती हूँ, जिससे कि मसाले लंबे समय तक अच्छे रहते हैं। यूजुअली हम इन मसाले के बॉक्सेस को फ्रीज़र के डोर में रख देते हैं, लेकिन इन मसाले के बॉक्सेस के दोनों साइड पर मसालों का नाम कभी-कभी मेंशन नहीं होता है, इस वजह से थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है और यूज़ करते समय रिक्वायर्ड बॉक्स को निकालने में हमारा थोड़ा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो इसके लिए हम हर एक मसाला के बॉक्स के साइड पर जहाँ पर उसका नाम मेंशन नहीं है वहाँ पर मास्किंग टेप लगाकर उसका नाम मेंशन कर देंगे। इससे ये सारे के सारे बॉक्सेस हमें इजीली विजिबल रहेंगे और हम उन्हें फटाफट उठा सकते हैं, चाहे हम उन्हें कैसे भी रखें। ड्रेसिंग टेबल को ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए हम इस टाइप की छोटी छोटी बास्केट का यूज़ करते हैं, लेकिन उनमें रखी बॉटल्स कभी सीधी खड़ी नहीं रह पाती है, थोड़ा सा धक्का लगने पर गिर जाती है और वो एरिया मेसी लगने लगता है। उन बॉटल्स को ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए हम बास्केट को रबर बैंड लगाकर सेक्शन दे सकते हैं, जिससे कि आपकी पाउडर, तेल, परफ्यूम की सभी छोटी छोटी बॉटल्स उसके अंदर टाइटली फिट हो जाएगी और स्टेबल भी रहेगी और इससे हमें एक्स्ट्रा स्पेस भी मिल जाएगी। तो इस आइडिया को आप यूज़ कर सकते हैं अपने ड्रेसिंग टेबल को और अच्छे से ऑर्गेनाइज करने के लिए।
और अब आप इसे कितना भी खींचे ये जगह से हिलने वाले नहीं है। किसी भी कैबिनेट के सबसे ऊपर वाले सेक्शन में रखी बास्केट को अगर हैंडल लगा हुआ है तो हम उसे इजीली उतार सकते हैं, लेकिन अगर हैंडल नहीं है तो उसे उतारने में हमें काफ़ी ज़्यादा कसरत करनी पड़ती है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक बहुत ही सिंपल और ज़ीरो कॉस्ट आइडिया है। इसके लिए आपको शॉपिंग बैग के हैंडल को निकालना है और उसे बास्केट में लगाना है। जनरली सभी प्लास्टिक की बास्केट में ऑलरेडी छेद होते हैं, तो बस उसी में हम इस हैंडल को टक करते हैं। मेरी बास्केट में जो छेद है वो बड़े हैं, इसलिए मैं इसे सेलो टेप से सिक्योर कर रही हूँ, otherwise there is no need to apply it. तो बस अब आप बहुत ही ईजीली बास्केट को पुल कर सकते हैं और उतार सकते हैं। जब भी हम मैकडोनल्ड से फ्रेंच फ्राइज़ मंगाते हैं तो उसके बॉक्स को वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, लेकिन उस बॉक्स का हम बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। बस उसके अंदर हमें दो मैग्नेट डालने हैं और टिश्यू पेपर्स डालने हैं। अब हमारा एक टिश्यू पेपर होल्डर बन गया है, एक छोटा सा मिनी टिश्यू पेपर होल्डर। इसे हम किसी भी मेटल सरफेस पर इजीली स्टिक कर सकते हैं। आप अपनी कार में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। हम इसे डाइनिंग टेबल पर ऐसे ही रख भी सकते हैं। हमें अपनी छोटी छोटी निकनैक चीज़ों को भी ऑर्गेनाइज करके रखना बहुत ज़रूरी होता है। उसे हम किसी कंटेनर में रख सकते हैं या फिर हम इस तरीके से इसे बैंगल में ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और ये सेफ्टी पिन तो कभी भी गुम हो जाते हैं और जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ती है तो कभी मिलते ही नहीं है, तो इसके लिए आप इसे इस तरीके से टक करके रख सकते हो। अगर आपके पास टूटी हुई बैंगल है तो उसमें तो आप इसे ईजीली डाल सकते हैं और इस बैंगल को हम अपने ड्रेसिंग टेबल के या वार्डरोब के डोर पर हैंग करके रख सकते हैं।
जिनके घर में बच्चे हैं वो तो हमेशा इस टाइप के स्केच पेन यूज़ करते हैं ड्राइंग करने के लिए, लेकिन एक हमेशा प्रॉब्लम हम लोग फेस करते हैं कि उसकी जो कैप है वो हमेशा गुम हो जाती है। तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है। आपको एक ब्रॉड साइज़ की ट्रांसपेरेंट सेलो टेप लेनी है और सभी स्केच पेन को उसके कैप के साइड से उस पर लाइन से स्टिक कर देना है और सेम वे ऊपर से भी सेलो टेप लगाकर उसे पैक कर देना है, जिससे कि उसके कैप जो है उसमें अच्छे से स्टिक हो जाए। और बस दे दीजिए अपने बच्चों को जितने चाहे उतने स्केच पेन, कोई टेंशन नहीं है, किसी भी कैप की गुम होने की कोई चांस ही नहीं है। ओखली को यूज़ करते समय हमेशा ये प्रॉब्लम होती है कि उससे बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है और नीचे स्लैब पर स्क्रैचेस आ सकते हैं, तो उसके लिए हम इस टाइप की फोम शीट का यूज़ कर सकते हैं। तो बस एक फोम शीट आप ज़रूर रखें, अगर आपको कभी मिले तो उसका यूज़ आप इस तरीके से कर सकते हैं। और इस फोम शीट को आप ओखली के अंदर ही रख सकते हैं ताकि जब ज़रूरत पड़े तो वो हमें ईज़िली मिल जाए, या फिर हम उसे उसके नीचे भी रख सकते हैं। पॉइंट is that कि दोनों भी एक साथ रहने चाहिए। अब नेक्स्ट है, अगर आपके पास इस टाइप की मास्किंग टेप है और इस टाइप का बटर का कंटेनर है तो उसको आप एज अ मोबाइल स्टैंड की तरह यूज कर सकते हैं। बस इसके अंदर सिंपली मोबाइल को खड़ा कर दीजिए और आप इसे बहुत ही ईजिली यूज कर सकते हैं। पहले मैं अपने दुपट्टों को फोल्ड करके इस तरीके से बास्केट में रखती थी, लेकिन नीचे वाले दुपट्टे को निकालने के लिए मुझे सारे दुपट्टों को बाहर निकालना पड़ता था, जिससे उसकी फोल्डिंग ख़राब हो जाती थी और फिर से मुझे उसे अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखना पड़ता था। लेकिन आपका कोई भी दुपट्टा हो, शिफॉन, कॉटन, सिंथेटिक या नेट का, किसी भी दुपट्टे को आप इस तरीके से रोल करके फोल्ड कर दीजिए। पहले नॉर्मल जैसे फोल्ड करते हैं वैसे करें और फिर उसको उसके बॉर्डर के साइड से इस तरीके से रोल कर दीजिए और फिर उसे रबर बैंड लगाकर सिक्योर कर दीजिए। ऐसे सारे दुपट्टों को इसी तरीके से आप रखेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेंगे और जब भी आप कोई दुपट्टा निकालोगे तो बाकी के दुपट्टे ख़राब नहीं होंगे।
इस पे रबर बैंड लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको लगता है कि आपकी आयनिंग ख़राब हो जाएगी, वैसे तो आयनिंग ख़राब नहीं होती है, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है तो आप उसे स्किप कर सकते हो और बिना रबर बैंड लगाए भी आप सिर्फ रोल करके उसको रख सकते हो। अगर आपके पास इस टाइप का चश्मे का डिस्कार्डेड बॉक्स है तो उसका रीयूज़ आप बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हो। उसके लिए आपको एक पेपर की शीट लेनी है, उसे ऐसे कट कर लेना है और पेपर की शीट वाइट हो तो बहुत अच्छा है। और फिर उसे बीच में दो फोल्ड देने हैं इस टाइप से। अब इस फोल्डेड शीट को हम सिंपली चश्मे के केस में इस तरीके से रख देंगे। बस हमें उस पेपर शीट को अच्छे से इस बॉक्स के अंदर एडजस्ट कर लेना है। ऐसे उंगलियों से हम उसे प्रेस कर देंगे और फिर वो उसके अंदर अच्छे से फिट हो जाएगा। एक्स्ट्रा पेपर है उसको हम कट कर देंगे। तो बस इस तरीके से इस चश्मे के केस में तीन सेक्शन बन गए हैं। अब इन सेक्शन के बैक साइड में हमें मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग ऐसे लिख देना है। अब तक तो आप शायद समझ ही चुके होंगे कि हम इसका कैसे यूज़ करने वाले हैं। यस, इसमें हम अपनी मेडिसिन की पिल्स को रखेंगे। जब भी हम कभी ट्रैवल करने वाले होंगे तो इस टाइप का हम एक किट लेकर जा सकते हैं, या आपके जो घर में जो एल्डरली पीपल है जिनको मेडिसिन की ज़रूरत होती है तो उनको आप ये दे सकते हैं। तो ये आपका एक ट्रैवल किट बन जाएगा। दो तीन दिन की दवाइयाँ इसके अंदर आप आराम से रख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा आज का ये वीडियो? I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो। ये वीडियो अगर आपको जरा सा भी पसंद आया है तो इसे लाइक करना ना भूले। इन सब हैक में से आपको कौन सा हैक पसंद आया है ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और स्क्रीन के नीचे एक रेड कलर का बटन है जिसके ऊपर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसे आपको क्लिक करना है और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करना है ताकि मेरे नए आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।